दोस्तों, इससे पहले कि मैं ये रिपोर्ट आप लोगों के सामने रखूं कि उससे पहले मैं आप लोगों को एक बात कहना चाहूंगा बॉलीवुड के जोकर यानी कि भैया रणवीर सिंह को लेकर कि भाई आज उनके जन्मदिन पर जो खबर बॉलीवुड की गलियारों से निकल के आई है वो तो भाई उनके लिए अद्भुत बेइज्जती है उनके जन्मदिन पर। तो भाई ऐसा क्या हुआ है रणवीर सिंह के साथ कि भैया उनको लेकर कही जा रही है ये बात कि भाई ये तो अद्भुत बेइज्जती हो गई जोकर की। तो भैया कैसे? भैया उनके करीबी मित्रों ने भाई उनको वाकई में बना दिया भैया डॉन के नाम का जोकर। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नरेंद्र और मैं आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे चैनल यानी कि ViralNewsJunction में। तो दोस्तों ये बात तो आप लोग जानती हो कि भैया ये महीना जुलाई का चल रहा है और आज है तारीख 6, यानी कि भैया आज है 6 जुलाई और भैया आज ही हमारे बॉलीवुड के जोकर यानी कि भाई गली बॉय रणवीर सिंह का जन्मदिन है। तो भैया इससे पहले कि मैं ये खबर आप लोगों के सामने रखूं कि उससे पहले मैं आप लोगों से एक छोटी सी अपील करना चाहूंगा कि आप भी मेरे साथ बॉलीवुड के जोकर यानी कि भाई रणवीर सिंह को उनकी जन्मदिन की बधाई देना ना भूलिएगा। तो हैप्पी बर्थडे रणवीर सिंह, आप जियो हजारों साल और आप अपनी फिल्मों के माध्यम से हम सभी का इंटरटेनमेंट यूं ही करते रहिएगा बॉक्स ऑफिस पर। तो दोस्तों आप लोगों को याद ही होगा कि आज से कुछ दिनों पहले मैंने आप लोगों को एक जानकारी दी थी कि भाई रणवीर सिंह के जन्मदिन पर एक बहुत बड़ी अपडेट आप लोगों के सामने आएगी। और ये अपडेट भैया क्या होगी, तो भाई रणवीर सिंह के हाथ में लग गई है शाहरुख खान की सुपर डुपर हिट फिल्म की फ्रेंचाइजी, यानी कि भाई अमिताभ बच्चन के super duper hit film Don का रीमेक बॉलीवुड में बना और भाई इस रीमेक में नजर आए बॉलीवुड के रोमांस के असली बादशाह यानी कि भैया किंग खान पार्ट 1 और पार्ट 2 में। अब इस फिल्म के पार्ट 3 को लेकर खबरों का बाजार काफी गर्म हो चुका था कि भाई फरहान अख्तर ने भैया पार्ट 3 का कहानी कंप्लीट कर लिया है और हाल फिलहाल में ही इस फिल्म को लेकर ये जानकारी भी हम लोग के सामने आई थी कि भाई इस फिल्म के लिए फरहान अख्तर जो है वो शाहरुख खान से मुलाकात भी कर चुके थे। लेकिन भैया इससे पहले कि उनकी मुलाकात भैया सही दिशा में आगे बढ़ती कि भैया डॉन के पार्ट 3 को लेकर यह खबर हम लोग के सामने आ गई कि भैया शाहरुख खान ने इस फिल्म को करने से इनकार कर दिया है, यानी कि भाई इस फिल्म से शाहरुख खान भी बाहर हो चुके हैं। वैसे भी भैया इस फिल्म के और भी कई सारी अदाकाराएं जो हैं वो इस फिल्म से पहले ही बाहर जा चुकी हैं। तो भाई अब डॉन के पार्ट 3 में नए डॉन की एंट्री हो रही थी, तो भैया नए डॉन के ही हिसाब से इस फिल्म का स्टार कास्ट एक बार फिर से फाइनलाइज किया जाना था। और भाई इस फिल्म को लेकर ये जानकारी लगभग लगभग तय मानी जा रही थी कि भाई रणवीर सिंह जो हैं वो इस फिल्म में एंट्री मार चुके हैं और भाई पार्ट थर्ड को लेकर, यानी भैया डॉन के पार्ट थर्ड को लेकर भैया खबरें तो यहां तक आज निकल के आई है बॉलीवुड से कि भाई इस पार्ट थर्ड के लिए एक शानदार टीजर भी इस फिल्म के मेकरों ने शूट कर लिया था रणवीर सिंह के साथ। और भैया उन लोगों का प्लान था कि भाई रणवीर सिंह के जन्मदिन पर ही भैया इस टीजर को लॉन्च किया जाएगा बहुत ही बड़े इवेंट के माध्यम से। लेकिन भैया इससे पहले कि भाई ये इवेंट हो पाता कि भैया इस इवेंट पर पानी फेर दिया भाई सलार ने। यानी कि भाई इस फिल्म को लेकर ये दुहाई दी जा रही है कि भैया अगर सलार का टीजर आज लॉन्च नहीं होता तो भाई आज डॉन का ये टीजर लॉन्च हो जाता। यानी कि भैया आज डॉन का टीजर अगर हम लोगों के सामने नहीं आया है भैया इसका सबसे बड़ा कारण भाई सलार को बताया जा रहा है। लेकिन भैया अंदर खाने से इस फिल्म को लेकर यह खबर निकल के आ रही है कि भैया इस फिल्म के जो मेकर हैं वो इस फिल्म को लेकर तब आगे बढ़ेंगे जब भैया रॉकी और रानी की प्रेम कहानी जो है वो बॉक्स ऑफिस पर पास हो जाए। यानी कि भैया डॉन के पार्ट थर्ड के जो मेकर है उन्होंने ये फैसला किया है कि भाई हाल फिलहाल में ही रणवीर सिंह की ये फिल्म सिनेमा घरों में रिलीज होने वाली है और वो भैया ये सोच रहे हैं कि अगर ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर आकर सुपर डुपर हिट हो जाती है तो भैया इस फिल्म के हिट होने के बाद वो खुशी खुशी डॉन के पार्ट थर्ड का टीजर लॉन्च कर सकते हैं। यानी कि भैया डॉन के पार्ट थर्ड से जुड़ी हुई जानकारियां तभी आपको देखने को मिलेगी जब भाई रॉकी और रानी की कहानी लोगों को पसंद आ जाएगी। यानी कि भैया खबरें यहां तक निकल के आ रही है कि भैया डॉन के पार्ट थर्ड के टीजर को भैया इस फिल्म के मेकर जो हैं वो अगस्त के महीने में लॉन्च करने की तैयारी कर रहे हैं। और खबरें यहां तक आ रही है दो फिल्मों के साथ अटैच करके, यानी कि भैया ओ my God के पार्ट 2 के माध्यम से और उसके साथ भाई गदर के पार्ट 2 के माध्यम से। यानी कि भैया सब कुछ कंडीशन अप्लाई के ऊपर डिपेंड करता है कि भाई अगर आपकी फिल्म चल गई तो भैया DON 3 को हम आपके साथ ही बनाएंगे, अन्यथा इस बात पर हम आगे विचार करेंगे कि भैया कुछ बदलाव तो नहीं करना पड़ेगा। तो भाई ये कंडीशन अप्लाई वाली जो बात हम लोग के सामने आई है उसी को सुनने के बाद ऐसा लगता है कि भाई अगर आपको कॉन्फिडेंस खुद ही नहीं है रणवीर सिंह के ऊपर कि वो अमिताभ बच्चन और शाहरुख खान के सुपर डुपर हिट फिल्म यानी कि भैया डॉन के पार्ट थर्ड में फिट बैठेंगे कि नहीं, तो भाई ऐसा आप लोग कर ही क्यों रहे हो मेरे भाई, कर ही क्यों रहे हो। तो दोस्तों इस खबर को सुनने के बाद तो भैया मुझे तो हंसी आ रही है इस फिल्म के मेकरों के ऊपर। वो हाँ में भी है और ना में भी है। यानी कि भाई एक पुरानी कहावत है ना कि मीठा मीठा गप गप और कड़वा कड़वा थू थू, ऐसा नहीं चलता मेरे भाई। तो चलिए पता चलेगा अगस्त के महीने में जब रॉकी और रानी की प्रेम कहानी भैया हिट हो जाती है तो ये जानकारी हम लोग के सामने आ जाएगी कि भैया डॉन का पार्ट थर्ड बन रहा है। अगर बन रहा है तो भैया इसमें रणवीर सिंह नजर आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। तो बॉलीवुड से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल यानी कि ViralNewsJunction को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हमारे अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाइएगा।